Dear friends, नमस्कार। My name is Dr. S K Sharma. I am an assistant professor of English. हमारी ग्रामर सीरीज़ में नाउन का टॉपिक चल रहा था। देखो, हमारी पहले वो लिटरेचर स्टार्ट की थी मैंने, लेकिन वो लिटरेचर को अभी हम थोड़ा सा ब्रेक कर रहे हैं, क्योंकि वो क्या है, फिर वो टॉपिक्स क्या है, एक टॉपिक को ही काफ़ी टाइम लग जाएगा, तो एक एक बार एक टॉपिक्स होने दो और फिर उसके बाद जैसे जैसे टॉपिक्स कंप्लीट होते जाएंगे तो फिर लिटरेचर वाला सेशन स्टार्ट करेंगे। दूसरी बात, बच्चों की क्या है कि यूनिवर्सिटी की एग्ज़ाम हो रही हैं, तो अब इस, इस महीने यूनिवर्सिटी की एग्ज़ाम होंगी, बच्चे कई यूनिवर्सिटी की एग्ज़ाम्स में बिज़ी हैं, कई जो ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन वाले बच्चे हैं, तो उनकी मेरे से ये रिक्वेस्ट आई थी कि सर अभी लिटरेचर अभी स्टार्ट मत करो, आप बाद में स्टार्ट करते हैं। तो मैंने कहा ठीक है, मेरे को तो ये सात बजे वाली क्लास कंटिन्यू रखनी है, तो अब इसी अभी ग्रामर को थोड़े दिन कंटिन्यू रहने देते हैं। और वैसे भी फिर मैं एक महीने हमारी जो यूनिवर्सिटी की एग्ज़ाम्स हैं उसमें मैं अभी बिज़ी रहूँगा, तो अभी हम ग्रामर को दो दो चीज़ें की जगह अभी तो कुछ दिन तक ग्रामर ही रख, रखते हैं, ठीक है। तो हमारी ग्रामर में जो ग्रामर सीरीज़ थी उसमें हम पढ़ रहे थे नाउन, और नाउन के बारे में जब हमने पढ़ा था तो नाउन की सबसे पहले हमने डेफिनेशन देखी थी, notional definition, functional, morphological definition देखी थी कि भाई मीनिंग के अकॉर्डिंग हो तो नोशनल कहते हैं, फंक्शन के अकॉर्डिंग हो तो फंक्शनल कहते हैं, और आप फॉर्म को देख के कहो तो मॉर्फोलॉजिकल कहते हैं। फिर उसके बाद हमने नाउन जो है उसके क्लासिफिकेशन पढ़े थे, भाई ट्रेडिशनल क्लासिफिकेशन में नाउन जो है वो पांच तरीके का होता है, proper noun, common noun, collective noun, material noun, abstract noun. और मॉडर्न जो क्लासिफिकेशन है उसके अकॉर्डिंग नाउन जो है काउंटेबल और अनकाउंटेबल होता है। उसमें हमने प्रॉपर नाउन पढ़ लिया था। भाई प्रॉपर नाउन क्या होता है कि प्रॉपर नाउन जो है वो कोई भी पर्टिकुलर पर्सन, थिंग, एनिमल को पर्टिकुलर जो है स्पेसिफिक जो है उसको प्रॉपर नाउन कहते हैं। जनरल नेम जो है उसको कॉमन नाउन कहते हैं। कलेक्टिव नाउन जो है ग्रुप का सेंस देता है, और कलेक्टिव नाउन को as a whole, as a unit treat करते हैं, लेकिन जब वो collective noun noun of multitude बन जाता है तो उसको हम प्लूरल नाउन की तरह ट्रीट करते हैं। ये हमने सब कुछ पढ़ा था। उसके बाद हमने मटीरियल नाउन पढ़ा था। मटीरियल नाउन में हमने कहा था कि मटीरियल नाउन का मतलब उस मटीरियल से है जिससे चीज़ें बनाई जाती हैं। मैंने आपको कहा था कि फूड आइटम्स जो होते हैं, ड्रिंक आइटम्स जो होते हैं, ड्रिंक और फूड के जो आर्टिकल्स होते हैं, आइटम्स होते हैं, वो सब किसमें इंक्लूडेड है, वो सारे के सारे मटीरियल नाउन में इंक्लूडेड हैं। ये सारी चीज़ें हम जो है लास्ट जो हमारी वो पाँच सात क्लासेस हुई थी नाउन की, उसमें हम इनको पढ़ चुके हैं। अब हम मटेरियल नाउन पर चल रहे थे, तो देखो यहाँ से स्टार्ट करते हैं हम। हमने बात की थी मटेरियल नाउन की, तो मटेरियल नाउन में हमने देखा था, एक मिनट मेरा पेन, हमने मटेरियल नाउन में देखा था कि मटेरियल नाउन जो है नेम ऑफ मटेरियल होता है, जिससे क्या होता है, चीज़ें बनाई जाती हैं। तो देखिए अब तो material noun is a name of material. Material noun जो है नेम ऑफ मटेरियल, किसी भी मटेरियल का नाम है। थिंग्स आर मेड ऑफ, जिससे चीज़ें बनाई जाती हैं, मैंने आपको बता दिया था। ये भी बताया था फूड और ड्रिंक जो आइटम्स हैं वो सब मटेरियल नाउन के अंदर आते हैं। तो देखो जैसे iron, I R O N, iron लोहा, इससे कोई भी चीज़ बनाई जाए। कॉपर से कोई चीज़ बनाई जाती है, ये भी क्या है, मटेरियल नाउन है। स्टील, स्टील से कोई बर्तन बनाया जाए तो स्टील भी मटेरियल नाउन है। गोल्ड, सोना, इससे ऑर्नामेंट बनाए जाते हैं तो ये भी मटेरियल नाउन है। वुड, लकड़ी, इससे फर्नीचर बनाया जाता है तो इसको मटेरियल की तरह यूज़ करते हैं तो मटेरियल नाउन है। इस तरीके से राइस है, वीट है, मिल्क है, ठीक है, वाटर है, शुगर है, ये सब आइटम्स कैसे हैं, ये फूड आइटम्स या ड्रिंक आइटम्स हैं, तो ये भी मटेरियल नाउन होते हैं। ये चीज़ें हम देख चुके थे। आगे देखिए नेक्स्ट, यदि हम नेक्स्ट देखें इसमें देखो मटेरियल नाउन में ये बातें भी हम कर चुके थे, मैंने आपको एक एग्जाम्पल भी बताया था। देखिए आप, material noun when they include the substance of things which things are made should never be used in the plural. मतलब ये है, सीधा सा समझिए आप, जैसे हमने लास्ट क्लास में बात की थी कि यदि मटेरियल नाउन, ठीक है, यदि कोई भी मटेरियल जो है वो मटेरियल नाउन की तरह यूज हो रहा है, यानी कि जिससे कोई चीज़ें बनाई जा सकती हैं। मान लो जैसे लकड़ी का प्रयोग मैं इस रूप में कर रहा हूँ जिससे जैसे कि फर्नीचर में फर्नीचर बनाया जा सकता है। मान लो मैं पत्थर का यूज़ इस रूप में कर रहा हूँ कि वो क्या है, किसी बिल्डिंग में बनाने के काम में आ रहा है। मैं सीमेंट का यूज़ उस मटेरियल की तरह कर रहा हूँ जो बिल्डिंग बनाने के काम में आता है। यदि मटेरियल नाउन का प्रयोग एक सब्सटेंस की तरह किया जाता है तो फिर उसको कभी भी प्लूरल की तरह यूज़ नहीं कर सकते। इट मीन्स मटेरियल नाउन को प्लूरल की तरह यूज़ नहीं कर सकते यदि वो उस सब्सटेंस की तरह काम कर रहा है, उस पदार्थ की तरह काम कर रहा है, वो अवयव की तरह काम कर रहा है जिससे कोई चीज बनाई जाती है। ओके, देखिए अब ये एग्जाम्पल है, कई बार एग्जाम्स में पूछा जाता है। मैंने कहा the building is made of bricks या ब्रिक, स्टोन्स और स्टोन, क्या आएगा? देखो यहां पर मैं बिल्डिंग की बात कर रहा हूं और बिल्डिंग किससे बनाई जा रही है, ब्रिक्स से या ब्रिक से, स्टोन्स से या स्टोन से। अब देखिए यहां पर ईंट जो है उसका यूज मटेरियल नाउन की तरह कर रहे हैं जिससे कोई चीज बनाई जा रही है, जिससे बिल्डिंग बनाई जा रही है। ईंट का प्रयोग किसकी तरह कर रहे हैं, एक मटेरियल की तरह कर रहे हैं जिससे कोई चीज बनाई जा रही है, जिससे बिल्डिंग बनाई जा रही है। अब यदि मटेरियल की तरह यूज कर रहे हैं इसका, तो उसका कभी भी प्लूरल नहीं हो सकता, यानी उसमें कभी भी एस नहीं लग सकता। इसका मतलब ब्रिक्स नहीं होगा, क्या सही होगा, ब्रिक।
इसी तरीके से ये देखो स्टोन्स एंड स्टोन। अब आप देखिए स्टोन का यूज उस मटेरियल की तरह कर रहे हैं जिससे कि बिल्डिंग बनाई जा रही है। स्टोन का यूज मटेरियल की तरह कर रहे हैं जिससे क्या बनाई जा रही है, बिल्डिंग बनाई जा रही है। तो उस सेंस में भी क्या होगा, ये मटेरियल नाउन की तरह यूज हो रहा है स्टोन, तो स्टोन्स नहीं हो सकता, स्टोन ही होगा। तो आपका ये क्या होगा, किस तरीके से लिखोगे, the building is made of brick and stone. ऐसे नहीं लगेगा क्योंकि यहाँ पर स्टोन और ब्रिक, ब्रिक मीन्स ईंट, इसका प्रयोग मटेरियल नाउन की तरह यूज हो रहा है, उस मटेरियल की तरह यूज हो रहा है जिससे कोई चीज बनाई जा रही है। नेक्स्ट देखो example, the boys were throwing stones at the girls. अब यहां पर स्टोन का यूज, यहां स्टोन का यूज किसी थिंग की तरह, किसी वस्तु की तरह, किसी चीज की तरह यूज हो रहा है। इस तरीके से नहीं हो रहा है कि इससे कोई चीज बनाई जा रही हो, ये एक इंस्ट्रूमेंट की तरह यूज हो रहा है कि बच्चे जो है क्या कर रहे हैं, बॉयज जो है लड़कियों पर पत्थर फेंक रहे हैं। तो यहाँ पर जो स्टोन जो वर्ड है उसका यूज मटेरियल की तरह यूज नहीं हो रहा कि भाई वो मटेरियल की तरह यूज हो रहा हो जिससे कोई चीज बन रही हो। यहाँ पर स्टोन जो शब्द है उसका प्रयोग एक थिंग की तरह यूज हो रहा है, एक चीज की तरह यूज हो रहा है, कोई इंस्ट्रूमेंट की तरह यूज हो रहा है। तो फिर यहाँ प्लूरल सही है, स्टोन्स। फाइन। तो आपको यही बात जो है ध्यान रखनी है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। यदि मटेरियल नाउन का यूज इस तरीके से यूज हो, मटेरियल नाउन का यूज मटेरियल की तरह यूज हो, यदि किसी भी चीज का, किसी भी पदार्थ का यूज इस तरीके से यूज हो जिससे कि कोई चीज बना रही है तो बनी जा रही है, तो फिर उसमें हम प्लूरल नहीं लगा सकते, ये ध्यान रखना है। फाइन। देखिए नेक्स्ट यदि हम देखें, when the material nouns are used in plural they become common noun, they simply become names of thing and do not include the matter of substance. देखो अभी जो बात कही थी हमने वही बात को यहाँ पे किया जा रहा है, कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है कि जब मटेरियल नाउन का यूज यदि हम प्लूरल सेंस में करते हैं, जैसे आपने स्टोन्स लिख दिया S T O N E S, या फिर आपने B R I C K S bricks लिख दिया, तो वो एक कॉमन नाउन बन जाते हैं। तो क्या बन जाते हैं वो? कॉमन नाउन बन जाते हैं, वो मटेरियल नाउन की तरह यूज नहीं होती। तो मैंने कहा जब आप उनको प्लूरल कर देते हो तो फिर वो मटेरियल नाउन की तरह यूज नहीं होते, जब वो कॉमन नाउन की तरह यूज हो जाते हैं। और उस वक्त वो किसी मैटर या सब्सटेंस की बात नहीं करके, ठीक है ना, वो किसी चीज़ की थिंग की बात करते हैं, वो किसी मैटर की बात नहीं करते, वो किसी मटेरियल की बात नहीं करते, वो किसी धातु की बात नहीं करते, वो एक सामान्य चीज़ की बात करते हैं। उस स्थिति में वो कॉमन नाउन हो जाता है। अब देखो प्रॉपर और कॉमन नाउन एक बाइनरी जो है क्लासिफिकेशन है, वो मैं आपको बाद में बताऊंगा।
उसमें मैं कहूँगा कि कोई भी चीज़ या तो प्रॉपर हो सकती है या कॉमन हो सकती है। आगे जो कैटेगराइज करते हैं तो वो दो ये भी हट जाते हैं, मटीरियल, एब्स्ट्रैक्ट और ये जो कलेक्टिव हट जाते हैं, केवल दो ही हो जाते हैं, प्रॉपर और कॉमन। अभी आप उसमें कंफ्यूज ना हो, मैं बाद में बताऊंगा। पहले आप ये केवल ये जो अपना जो ट्रेडिशनल क्लासिफिकेशन है उसके बारे में थोड़ी-थोड़ी जानकारी ले लें, आपके दिमाग में आइडिया आ जाए कि ये चीज़ें क्या-क्या होती हैं। आगे देखिए, तो कोई एक चीज़ मैंने आपको समझाने की कोशिश की है, material noun is a type of common noun. अब देखो मैंने आपको बताया था कि मैं आपको बाद में बताऊंगा कि प्रॉपर और कॉमन दो ही क्लासिफिकेशन है। तो मटेरियल नाउन जो है वो भी एक प्रकार का कॉमन नाउन होता है, ठीक है ना, but distinction is made between the two. देखो मटेरियल नाउन जो है वो एक तरीके का कॉमन नाउन ही होता है, लेकिन क्या है, a common noun is usually accountable but material noun is uncountable. देखिए आपको ये ध्यान रखना है, आप एक चीज ध्यान रखना, प्रॉपर, कॉमन, कलेक्टिव, मटेरियल और एब्स्ट्रैक्ट, ये पांच नाउन हैं। अब आपको तरीका बता देता हूं इजी सा। जैसे आप कहते हो आपको बाद में यही दो ही प्रकार के नाउन पढ़ने होंगे, काउंटेबल और अनकाउंटेबल। आपको बाद में दो ही तरीके के नाउन पढ़ने होंगे, काउंटेबल और अनकाउंटेबल। तो आप ध्यान रखना कि सी सी से जो स्टार्ट हो रहे हैं वो जनरली काउंटेबल होते हैं। तो सी से कौन कौन से चालू हो रहे हैं, एक तो कॉमन, दूसरा कलेक्टिव। कॉमन और कलेक्टिव जो है जनरली काउंटेबल होते हैं, आपको वैसे भी ध्यान रह जाएगा। काउंटेबल सी से, और इन पांच में से दो जो हैं कॉमन और कलेक्टिव जो है सी से ही आते हैं। तो कॉमन और कलेक्टिव नाउन जो है जनरली, देखो सामान्यतया है ना, वो आपको बाद में समझ में आएगा कि मैं सामान्यतया वर्ड क्यों यूज कर रहा हूं। जनरली काउंटेबल होते हैं, बाकी के जो एब्स्ट्रैक्ट है, मटेरियल है और प्रॉपर है, वो जो है अनकाउंटेबल होते हैं। ये चीज आपको एक तो ध्यान रखनी है। तो देखो मैंने कहा the cow gives us milk, okay, मैंने कहा the cow gives us milk, तो यहां पर ये काउ जो है कॉमन नाउन है, ठीक है, कॉमन नाउन है। अब कॉमन नाउन है तो काउंटेबल हो गया, और मिल्क जो है वो क्या है, मटेरियल नाउन है, क्योंकि वो खाने पीने की चीज़ों का नाम है, तो ये क्या हो गया, अनकाउंटेबल नाउन हो गया। आगे देखिए, इसमें कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात है नहीं, इसलिए मैं कोई ज़्यादा डिस्कस नहीं कर रहा इन चीज़ों पे, ठीक है ना। जहाँ पे भी कोई इंपॉर्टेंट बात होगी तो मैं आपको उसके बारे में बताऊंगा। ये कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात नहीं है, और इनका जो रेफरेंस है वो बाद में आएगा, तो वो आपके लिए उपयोगी होगा, तब मैं आपको इस पर फोकस करवा दूंगा। फिर देखिए इसी तरीके से एब्स्ट्रैक्ट नाउन, मैंने आपको एब्स्ट्रैक्ट नाउन जब पढ़ाया था, जब मैंने बताया था कि क्वालिटी, एक्शन और स्टेट, तीन चीज़ बताने वाला, क्वालिटी, एक्शन और स्टेट जो बताए वो क्या होता है, वो एब्स्ट्रैक्ट नाउन होता है। देखिए Abstract noun refers to, abstract noun संदर्भ देता है। ध्यान रखना, कई लोग उसको रेफर बोलते हैं। आपने देखा होगा कि कोई हॉस्पिटल में उसको वहाँ रेफर कर दिया, ठीक है ना, बड़े हॉस्पिटल के लिए रेफर कर दिया। रेफर नहीं होता, प्रोनाउंसिएशन होता है रीफर। तो आपको ध्यान रखना है आगे से, और एग्जाम में पूछते हैं। तो abstract noun refers to the name of, abstract noun जो है संदर्भ देता है किसका, क्वालिटी, एक्शन और स्टेट। तो देखिए क्वालिटी, गुण, एक्शन एंड स्टेट और स्थिति। जैसे क्वालिटी में मैंने बताया ऑनेस्टी, ईमानदारी, ब्रेवरी, बहादुरी, ब्यूटी, सुंदरता, इनोसेंस, सादगी, ग्लटनी। ग्लटनी का मतलब ये देखो ध्यान रखना है, इसका प्रोनाउंसिएशन भी ध्यान रखना है। ग्लटनी का मतलब होता है पेटूपन, ठीक है ना, हिंदी में तो कहते हैं पेटूपन, आपको हिंदी की जगह इंग्लिश में याद रखना है ड्रिंकिंग एंड, आप पूरा लिखना चाहो तो ऐसे लिख सकते हो habit, habit of drinking and eating too much. ये ध्यान रखना, ये कई बार वोकेबलरी में पूछा गया है, एसएससी के एग्जाम में तो कई बार पूछा गया है, ये कई बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ग्लटनी वर्ड पूछा जाता है वोकेबलरी के पर्पज से। तो ग्लटनी और जो first grade, second grade, third grade की तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए तो प्रोनाउंसिएशन भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कई वर्ड लोग इसको ग्लूटोनी बोलते हैं, ग्लूटोनी, ग्लूटोनी नहीं होता, इसका प्रोनाउंसिएशन होता है ग्लटनी। ग्लटनी का मतलब habit of drinking and eating too much, जो बहुत ज़्यादा खाता हो, उस जिसको आप पेटूपन कहते हैं, वो होता है ग्लटनी। तो मैंने कहा क्वालिटी, ये तो एक क्वालिटी के बारे में बताता है, या फिर एक्शन जैसे लाफ्टर हंसी, थेफ्ट चोरी, जजमेंट निर्णय। मैंने आपको बताया था जिन भी शब्दों के पीछे M E N T as, M E N T as a suffix use होता है, यानी कि एम ई एन टी पीछे जुड़ा रहता है, उसमें एम ई एन टी को मंट बोलते हैं, जजमेंट, गवर्नमेंट, डेवलपमेंट, है ना। तो आपको मंट बोलना है, G O V E R N M E N T, government, ठीक है, डेवलपमेंट, ये इधर आपका जजमेंट, डिपार्टमेंट, ओके। तो आपको ध्यान रखना है जिन भी शब्दों के पीछे एम ई एन टी लग रहा है उनको मेंट ना बोलें, क्या बोलेंगे उनको, मंट बोलेंगे। आपके बहुत सारे वर्ड्स जो है उनका प्रोनाउंसिएशन सही हो जाएगा। तो मैंने कहा नेक्स्ट क्या बताता है, स्टेट, स्थिति। एब्स्ट्रैक्ट नाउन क्या बताता है, क्वालिटी, गुण, एक्शन, कोई भी एक्शन, क्रिया, काम करना की प्रक्रिया, और प्रोसेस ऑफ डूइंग समथिंग, ठीक है। स्टेट, स्टेट मतलब स्थिति, जैसे कोई यूथ, जवानी, ये स्थिति है, पॉवर्टी ये भी स्थिति है, स्लेवरी ये भी स्थिति है, चाइल्डहुड बचपन, ये भी स्थिति है, ठीक है। तो मैंने आपको फिर एक चीज़ ये भी बताई थी कि abstract noun doesn't have any physical existence. Abstract noun जो होता है उसका कोई भी भौतिक अस्तित्व नहीं होता, ना तो आप उसे टच कर सकते हो और ना ही उसे देख सकते हो। जैसे मैं आपसे कहूँ थेफ्ट, चोरी, तो चोरी ना देख सकते हैं ना उसको टच कर सकते हैं। आपने कहा ग्लटनी, पेटूपन, ठीक है ना। तो ये क्वालिटी एक्शन स्टेट को एब्स्ट्रैक्ट नाउन कहते हैं, या फिर एब्स्ट्रैक्ट नाउन जो है क्वालिटी एक्शन स्टेट को बताता है। इसका कोई फिजिकल एग्जिस्टेंस नहीं होता, भौतिक अस्तित्व नहीं होता कि आप उसे टच नहीं कर सकते ना उसे देख सकते हैं। तो ये कह रहा है abstract nouns have no material form, कोई भी भौतिक स्वरूप नहीं होता। मटेरियल फॉर्म का मतलब भौतिक स्वरूप। They can't be seen और टच्ड, उनको ना तो देखा जा सकता है और ना ही छुआ जा सकता है। अब देखो मैंने अभी जो बात बताई थी वही मैं यहाँ पे लिखा है कि common and collective noun, common और कलेक्टिव नाउन जनरली काउंटेबल होते हैं। कॉमन और कलेक्टिव नाउन क्या होते हैं? जनरली काउंटेबल होते हैं, जबकि प्रॉपर, मटेरियल और एब्स्ट्रैक्ट नाउन जो है जनरली क्या होते हैं, वो जनरली अनकाउंटेबल होते हैं। आपको ध्यान रखना है कि कॉमन और कलेक्टिव, देखो ये भी सी से स्टार्ट हो रहा है और ये भी सी से स्टार्ट हो रहा है, तो इसका मतलब ये क्या होते हैं जनरली, बाद में हम काउंटेबल अनकाउंटेबल डिस्कस करेंगे ना, जब ये सारा दोबारा आएगा ये सारी चीज़ें, है ना, तब आपको पता लगेगा दोबारा इन चीज़ों के बारे में। अभी ध्यान रख ले, कॉमन और कलेक्टिव नाउन जो हैं वो काउंटेबल होते हैं, बाकी के तीन प्रॉपर, मटेरियल और एब्स्ट्रैक्ट वो अनकाउंटेबल होती हैं, ठीक है। इसमें कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट बातें नहीं थी, इसलिए मैंने इन पर ज़्यादा फोकस नहीं कर रहा हूँ। आगे देखिए, ये आपका सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है और यही आपकी जो है नाउन की शुरुआत है, ठीक है। अब ये है मॉडर्न क्लासिफिकेशन, और मॉडर्न क्लासिफिकेशन जो है, ठीक है, अभी तक जो हमने पढ़ा उसमें से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आते, लेकिन आपका बेसिक बनाने के लिए बहुत ज़रूरी है, ठीक है ना। अब यहाँ से जो पढ़ेंगे हम उसमें ज़्यादातर कंपेटिटिव एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं, हर एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं, ओके। देखिए वो आपका जो टेस्ट है, एक्चुअली क्या है कि वो जो मेरा ऐप है उसमें क्या है कि वो टेस्ट पोर्टल जो है सपोर्ट नहीं कर रहा, तो मैंने वहाँ पे वो कंप्लेंट दे दी है, तो यदि वो स्टार्ट हो जाएगा तो आपका कल टेस्ट होगा, नहीं तो नहीं होगा, है ना। यदि होगा तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा आगे से टेस्ट का। फिर उसमें थोड़ा टाइपिंग की भी प्रॉब्लम आ रही है उसमें, और तो थोड़ी सी पोर्टल में दिक्कत आ रही है, तो हो सकता है कि कल आपका टेस्ट नहीं हो। तो एक बार थोड़ा सा ये सारा थोड़ा सा सही हो जाए सारे सिस्टम, उसके बाद आपके रेगुलराइज रूप से, रेगुलर रूप से टेस्ट लेंगे। क्लासेस तो आपकी रेगुलर चलेंगी, टेस्ट की मैं अभी वो थोड़ा सा पोर्टल में थोड़ी सी दिक्कत आ रही है, ओके। हाँ, दूसरी बात, आपके जो पीडीएफ नोट्स हैं या तो आज पहुंच गए होंगे और नहीं पहुंचे होंगे तो अभी क्लास के बाद कल के और आज के दोनों की क्लासेस के पीडीएफ नोट्स आपको टेलीग्राम चैनल पे आपको मिल जाएंगे, ठीक है। टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन कर लें, आपको पीडीएफ नोट्स मिल जाएंगे इसके, Dr.S.K.Eng, ठीक है। ये इसका आपको पता ही है, डी यहाँ लिख देता हूँ मैं, D R S K E N G two thousand twenty three. या तो पहुंच गए होंगे, नहीं पहुंचे होंगे तो आज पहुंच जाएंगे, उसके बाद रेगुलर रूप से आपके पास पहुंच जाया करेंगे, है ना, ये PDF notes D R S K E N G two thousand twenty three, okay. तो देखिए सबसे इंपॉर्टेंट है काउंटेबल और अनकाउंटेबल नाउन। देखो, पहली बात जो मैंने आपको बताई थी वो आपको विशेष ध्यान रखनी है कि काउंटेबल और अनकाउंटेबल का गिनने और नहीं गिनने से कोई संबंध नहीं होता। पहली बात तो आप ये दिमाग में ध्यान रख लें। हमारे दिमाग में ये रहता है कि जिसको गिन सकें वो काउंटेबल और जिसको ना गिन सकें वो अनकाउंटेबल, ऐसा कुछ भी नहीं है। आपको जो सही एग्जैक्ट जो स्टार्क ट्रूथ है वो ध्यान रखना है, वो ये है कि काउंटेबल नाउन वह नाउन होता है जिसका कि प्लूरल होता है। ध्यान से सुनिए, काउंटेबल नाउन वह नाउन होता है, देखो पहली बात, काउंटेबल नाउन वह नाउन होता है जिसका प्लूरल होता है, आप जिसका प्लूरल बना सकते हो, पहली बात। दूसरी बात, उसका जो सिंग प्लूरल बना सकते हो का मतलब, इसका मतलब आप उसके पीछे एस लगा सकते हो, जैसे कैट है और कैट्स कर दिया तो कैट जो है काउंटेबल नाउन है, ठीक है। तो काउंटेबल नाउन वह नाउन होता है जिसका प्लूरल बना सकते हो। काउंटेबल नाउन वह होता है जिसकी सिंगुलर फॉर्म के लिए आप ए, एन या वन का प्रयोग कर सकते हो। देखिए, काउंटेबल नाउन वह नाउन होता है जिसकी प्लूरल फॉर्म होती है, यानी जिसका प्लूरल बना सकते हो। काउंटेबल नाउन वह नाउन होता है जिसकी सिंगुलर फॉर्म के साथ आप ए, एन और वन बना सक, लिख सकते हो। काउंटेबल नाउन वह नाउन होता है जिसकी प्लूरल फॉर्म बना सकते हो और प्लूरल फॉर्म के साथ आप टू, थ्री इस तरीके के वर्ड्स का यूज कर सकते हो। जैसे आपने कहा देखो वन कैट और आपने कह दिया टू कैट्स, तो देखो जब आपने सिंगुलर यूज किया तो आपने इसके आगे वन लगा दिया और इसका प्लूरल भी बना सकते हो, आपने कैट्स कर दिया और आप चाहो तो इसके आगे कोई भी न्यूमेरल लगा सकते हो, नंबर लगा सकते हो, टू कैट्स, ठीक है। आपने कहा एप्पल और आप चाहो तो उसके आगे लगा सकते हो एन एप्पल, और आप चाहो तो ऐसे कर सकते हो टू एप्पल्स। तो इसका मतलब ये एप्पल क्या है, काउंटेबल नाउन है। फाइन। तो मैंने यही कहा, in modern grammar, modern grammar के अंदर noun is either countable, noun या तो काउंटेबल होगा या अनकाउंटेबल होगा। और काउंटेबल नाउन किसे कहते हैं? काउंटेबल नाउन क्या होगा? Countable noun is a noun which has its plural. Countable noun वह नाउन होता है जिसका प्लूरल होता है। पहली बात, काउंटेबल नाउन क्या होता है? काउंटेबल नाउन वह नाउन होता है जिसका प्लूरल होता है और which takes a, an, one, जो ए, एन और वन ले सकता है इन सिंगुलर, किसके अंदर? सिंगुलर के अंदर, एक वचन के अंदर, जो अपने एक वचन के अंदर ए, एन और वन ले सकता है, एंड टू, थ्री एटसेट्रा, और दो, तीन, चार, पाँच वो अपने प्लूरल फॉर्म में ले सकता है, उसे बोलते हैं काउंटेबल नाउन। काउंटेबल नाउन वह नाउन होता है जिसका प्लूरल बन सकता है। काउंटेबल नाउन वह नाउन होता है जिसकी सिंगुलर फॉर्म में आप ए एन वन लगा सकते हो और जिसकी प्लूरल फॉर्म से पहले आप टू, थ्री, फोर जो भी संख्या लगाना चाहते हो वो लगा सकते हो, वो काउंटेबल नाउन होता है। अनकाउंटेबल नाउन किसे कहते हैं? अनकाउंटेबल नाउन वह नाउन होता है जिसका प्लूरल नहीं बन सकता, यानी जिसमें आप एस नहीं लगा सकते, और ना जिसके लिए आप ए एन वन का प्रयोग कर सकते हो और ना ही जिसके लिए आप टू, थ्री, फोर का प्रयोग कर सकते हो।
अनकाउंटेबल नाउन वह नाउन होता है जिसका प्लूरल नहीं बन सकता। अनकाउंटेबल नाउन वह नाउन होता है जिसके आगे आप ए एन वन नहीं लगा सकते। अनकाउंटेबल नाउन वह नाउन होता है जिसके आगे आप टू थ्री फोर भी नहीं लगा सकते। टू थ्री फोर का मतलब टू थ्री फोर एटसेट्रा आगे तक। तो देखो अनकाउंटेबल नाउन जो है, देखो आप ध्यान रखना, कई एग्जाम में इनके नाम इस तरीके से दे सक, देख सकते हैं, क्योंकि जो कई अच्छी स्टैंडर्ड बुक में उसका नाम मैस नाउन भी दे रखा है। तो क्या करते हैं एग्जामिनर, जैसे कि इन कॉम्पिटेटिव एग्जाम में generally first grade, second grade, third grade में इस तरीके की इस तरीके के वर्ड का यूज़ करते हैं कि वो बहुत ईजी होते हैं भी स्टूडेंट को प्रॉब्लम आ जाती है क्योंकि वो नाम सुना हुआ नहीं होता। इसलिए मैंने जानबूझ के मैंशन किया है, आपको ध्यान रखना है। अनकाउंटेबल नाउन को नॉन काउंट नाउन्स भी कहते हैं, तो नॉन काउंट नाउन्स तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है ना। लेकिन मैस नाउन्स जो है वो आपने यदि नहीं सुना होगा तो आपको दिक्कत आ जाएगी। तो ध्यान रखना, मैस नाउन्स वर्ड यूज हो सकता है, non count noun word use हो सकता है और अनकाउंटेबल नाउन वर्ड यूज हो सकता है, कोई सा भी वर्ड यूज हो सकता है। तो मैंने यही कहा, an uncountable noun is a noun. Uncountable noun वह नाउन होता है which doesn't have its plural form, जो जिसकी प्लूरल नहीं होती, जिसका क्या नहीं होता, प्लूरल नहीं होता, और it doesn't take a an one two three etcetera, जो ना तो ए एन वन लेता है ना टू थ्री फोर ले सकता है, कुछ भी नहीं लेता। जैसे ए फ्रूट नहीं हो सकता क्योंकि फ्रूट जो है अनकाउंटेबल नाउन है। अभी हम पढ़ेंगे इन्हीं को, अभी डिटेल में पढ़ेंगे, अभी तो आप एक केवल समझ लो काउंटेबल और अनकाउंटेबल क्या होता है। आप कभी भी ए फ्रूट नहीं कह सकते क्योंकि अभी अब मैंने आपको जब ध्यान हो तो बताया था, जब मैंने फ्रूट और वेजिटेबल बताया था, जब मैंने आपको बताया था फ्रूट जो है अनकाउंटेबल है, तो अनकाउंटेबल है तो उससे पहले क्या नहीं लगा सकते, ए नहीं लगा सकते। उसी तरीके से मिल्क, मिल्क भी अनकाउंटेबल है, मिल्क भी क्या है, अनकाउंटेबल है। अभी हमने पढ़ाई था खाने पीने की चीज़ें जो कौन सी में मटेरियल नाउन में आती है, और मटेरियल नाउन जनरली क्या होता है, अनकाउंटेबल होता है। तो खाने पीने की चीज़ें किसके अंदर आ गई, मटेरियल नाउन के अंदर। मटेरियल नाउन जनरली क्या होता है, अनकाउंटेबल होता है, और यदि अनकाउंटेबल है तो अनकाउंटेबल के आगे ए नहीं लग सकता, तो ये भी क्या हो गया, गलत हो गया, ठीक है। तो आपको इसका भी ध्यान रखना है, फाइन। तो मेन जो मॉडर्न क्लासिफिकेशन है उसमें ध्यान रखना है काउंटेबल नाउन और अनकाउंटेबल नाउन, और काउंटेबल और अनकाउंटेबल नाउन दोनों ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब इस पर ही हम देखो क्वेश्चंस करने की कोशिश करते हैं। देखिए देखिए यहां पर मैंने कुछ सेंटेंस दिए हुए हैं। He has a position with a good pay, he has a position, देखो ध्यान रखना ये P O S I T I O N, इसका प्रोनाउंसिएशन होता है पोजीशन, ये पोजीशन, अच्छा ये ट्रांसक्रिप्शन नहीं आता, कोई दिक्कत नहीं है, आप तो मैं बोल रहा हूँ वैसे सुन लो। पोजीशन क्या कहता है, हम पोजीशन बोल देते हैं, पोजीशन कही लो, तो पोजीशन नहीं होता, इसका प्रोनाउंसिएशन होता है पोजीशन। और एग्जाम में ये आता है, कंपेटिटिव एग्जाम में ये पूछते हैं पोजीशन। तो he has a position with a good pay, he has position with handsome salary. देखो ध्यान रखना, हैंडसम नहीं होता, हैंडसम। कई लोग क्या कहते हैं हैंडसम, हैंडसम नहीं हैंडसम। डे नहीं बोलोगे, डे की साउंड नहीं बोलना है, हैंडसम, हैंडसम, ठीक है ना। जैसे हस्बैंड, कई लोग क्या बोलते हैं हस्बैंड, ठीक है ना, तो नहीं हस्बैंड, ओके। उसी तरीके से ये जो H A N D S O M E का प्रोनाउंसिएशन क्या होगा, हैंडसम, हैंडसम नहीं हैंडसम। तो he has a position with handsome salary. अब पहले तो इन दोनों को देखो, जब मैंने आपको लास्ट क्लासेस में बताया था तो मैंने आपको एक चीज बताई थी, पे और सैलरी। मैंने आपको बताया था पे वर्ड जो है वो अनकाउंटेबल होता है। कैसा होता है? अनकाउंटेबल। और मैंने सैलरी बताया था आपको काउंटेबल होता है, हमने पढ़ा था। अब यदि आपका नाउन अनकाउंटेबल है तो क्या आप उससे पहले ए एन वन लगा सकते हो? क्या नहीं लगा सकते ना। तो मैंने यहाँ क्या लगा रखा है, ए लगा रखा है। क्या लगा रखा है, ए लगा रखा है। इस ए की वजह से ये सेंटेंस क्या हो गया, गलत हो गया, क्योंकि अनकाउंटेबल नाउन से पहले ए एन वन कुछ नहीं लगता, ठीक है। सेकंड सेंटेंस देखो, मैंने कहा he has a position with handsome salary. अब देखो यहां पर ये नाउन काउंटेबल है, यदि काउंटेबल सिंगुलर नाउन है, काउंटेबल नाउन है और सिंगुलर नाउन है, तो उससे पहले ए एन वन कुछ लगाना पड़ेगा आपको। तो देखो यहाँ हैंडसम सैलरी है तो आप क्या लगाओगे, यहाँ ए, ए लगाना जरूरी है। यदि ए नहीं लगाया तो सेंटेंस गलत हो गया आपका। तो पहले वाले सेंटेंस में तो हमने क्या किया, ए की जरूरत नहीं थी, क्यों? क्योंकि वो पे अनकाउंटेबल नाउन था और हमने क्या कर दिया, ए लगा दिया। दूसरे वाले सेंटेंस में हमने क्या कर दिया कि काउंटेबल सिंगुलर नाउन से पहले ए एन वन का आना जरूरी है। यदि कोई काउंटेबल सिंगुलर नाउन है तो उससे पहले ए एन या वन आना जरूरी है, और वो हमने लगाया नहीं। हमने हैंडसम सैलरी से पहले क्या लगाना था, ए लगाना था, और यहाँ पर क्या है, हमें ये दूसरी गलती क्या कर दी, दूसरी गलती हमने यहाँ पर कर दी। फाइन। इस तरीके से थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ सेंटेंस हैं, ठीक है। आप इनके बारे में सोचें कि इन सेंटेंसेस में क्या गलती है। इसी तरीके की इसमें भी प्रॉब्लम है, आप सोचिए और फिर हम नेक्स्ट क्लास में इस पर डिस्कस करेंगे कि भाई इनमें क्या गलतियां हैं। फिर इससे रिलेटेड बहुत सारे हम जो एग्जाम्पल्स देखेंगे और फिर उसके बाद ये अनकाउंटेबल और काउंटेबल का जो समुद्र है उसमें हम फिर कूदेंगे। इसका मतलब फिर उसके बाद देखेंगे इस, कि इसका फील्ड कितना वाइल्ड है, वाइड है, ठीक है। तो आप लोग से फिर वही है कि आप लोग जो है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इन्फॉर्म करें, इन क्लासेस के बारे में बताएं, ओके। अभी टेस्ट का जैसे ही वो पोर्टल सही हो जाएगा तो वो मैं टेस्ट भी शुरू कर दूंगा। क्लासेस आपकी रेगुलर चल ही रही हैं और चलेंगी, ठीक है। तो बाकी का हम नेक्स्ट टर्न पे। Thank you.